हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्चना और Vaidik Panchgavya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं। हमारे चैनल में हम आपको पंचगव्य चिकित्सा और हेल्थ रिलेटेड टिप्स के बारे में बताते रहते हैं। तो अगर आप भी इस तरह की कोई जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल आइकॉन को भी क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारे नए नए और लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचते रहेंगे। दोस्तों, हार्मोनल प्रॉब्लम्स की वजह से होने वाली जितनी भी बीमारियां हैं उनमें से एक महत्वपूर्ण बीमारी है या फिर प्रॉब्लम है thyroid. Thyroid gland जब सफिशिएंट अमाउंट में हार्मोन सिक्रीट नहीं कर पाती तो उसे हाइपोथायरॉयडिज्म कहा जाता है, और जब वो ज़रूरत से ज़्यादा हार्मोन सिक्रीट करती है तो उसे हाइपरथायरॉयडिज्म कहा जाता है। दोनों ही सिचुएशंस में thyroid अपने साथ कई प्रॉब्लम्स को लाता है, जैसे वज़न का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना या फिर बहुत कम हो जाना, जल्दी थकान होना, सांस फूलना, मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम होना, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम होना, बालों का झड़ना, ऐसी समस्याएं thyroid के पेशेंट्स को फेस करनी पड़ सकती है। अब जानते हैं कि thyroid किस वजह से होता है। Thyroid मेनली ज़्यादा स्ट्रेस लेने वाले लोगों में देखा जाता है। Thyroid के जो पेशेंट्स हैं उनमें मैक्सिमम परसेंटेज वुमेन का होता है। Thyroid होने की सबसे ज़्यादा और सबसे मेन वजह है वेग को कंट्रोल करना। हमारे बॉडी में कई प्रकार के वेग होते हैं, जैसे हंसना, रोना, छींकना, गुस्सा आना, भूख लगना, प्यास लगना। अगर आप भी इन वेगों को कंट्रोल करते हैं, जैसे रोना आए फिर भी ना रोए, हंसना आए फिर भी ना हंसे, तो कुछ सालों बाद आपको भी thyroid की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो अगर आप भी thyroid की प्रॉब्लम्स को कम करना चाहते हैं तो स्ट्रेस फ्री लाइफ जिए और अपने वेगों को कंट्रोल ना करें। दोस्तों, thyroid को बहुत बार साइलेंट किलर भी कहा जाता है, क्योंकि ये बीमारी जल्दी डायग्नोज ही नहीं हो पाती है और जब डायग्नोज होती है तब काफ़ी लेट हो चुका होता है। दोस्तों, thyroid की प्रॉब्लम आसानी से जड़ से ख़त्म नहीं हो पाती है। डॉक्टर्स की दी हुई ट्रीटमेंट से कई बार thyroid कंट्रोल तो हो जाता है पर जड़ से ख़त्म नहीं हो पाता है। यही वजह है कि आपको उम्र भर दवाइयाँ खानी पड़ सकती है। इसीलिए आज हम आपके लिए कुछ असरदार और घरेलू नुस्खे लाए हैं जिस जिनकी मदद से आप अपनी thyroid की समस्या को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप कुछ ताज़े धनिया की पत्तियाँ लें और उसे अच्छे से धोकर एक गिलास पानी में रात को भिगोकर रखें। अगर आपके पास ताज़ी धनिया की पत्ती ना हो तो एक चम्मच सूखा धनिया या फिर धनिया पाउडर लें और एक गिलास पानी में मिलाकर रात भर रखें। सुबह उठने के बाद इसकी अच्छे से चटनी बना लें और गैस पर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो काढ़ा छानकर ठंडा करके इसका सेवन करें। दोस्तों, ये बहुत ही असरदार नुस्खा है। इसके रेगुलर इस्तेमाल से कई साल से thyroid की गोने गोली लेने वाले मरीजों को भी पंद्रह दिन से एक महीने में काफ़ी राहत मिली है। और ध्यान रहे, ये ट्रीटमेंट शुरू करने के तुरंत बाद thyroid की गोली बंद ना करें। धीरे धीरे करके कुछ दिनों बाद thyroid की गोली आप बंद कर सकते हैं। अगला नुस्खा है पंचगव्य तुलसी अर्क। आप हर रोज़ सुबह खाली पेट 10 से 15 एम एल गोमूत्र तुलसी अर्क का सेवन करते हैं तो आपको thyroid की समस्या से जल्द से जल्द छुटकारा मिल सकता है। साथ ही साथ thyroid की वजह से होने वाली गले की सूजन, हार्मोनल इम्बैलेंस और बढ़े हुए वज़न को भी नॉर्मल करने में ये आपकी हेल्प करेगा। दोस्तों, गोमूत्र तुलसी अर्क thyroid की समस्या में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव नुस्खा है, तो आप भी इसे ज़रूर इस्तेमाल करें।
दोस्तों, इन दो नुस्खों को आपको कंपलसरी करना है thyroid के thyroid की समस्या से छुटकारा पाने के लिए तथा इन उपायों के साथ साथ आप कुछ और नुस्खे भी आजमा सकते हैं, जैसे हाइपोथायर हाइपोथायरॉयडिज्म में अश्वगंधा काफ़ी लाभदायक साबित हुआ है। आप गुनगुने पानी के साथ अश्वगंधा का अश्वगंधा पाउडर का रेगुलर सेवन करते हैं तो हाइपोथायरॉयडिज्म में आपको जल्द से जल्द राहत मिलेगी, क्योंकि ये हमारे शरीर में हार्मोन्स की वृद्धि करता है। इसके बाद जो नुस्खा है वो है हरड़ का पाउडर। इसका सेवन भी आप रोज़ गुनगुने पानी के साथ करते हैं तो आपको thyroid की समस्या से राहत मिल सकती है। दोस्तों, किसी भी बीमारी से पूरी तरह से इजाद पाने के लिए दवाइयाँ और इलाज के साथ साथ योग, प्राणायाम और एक्सरसाइज की भी ज़रूरत होती है। thyroid को पूरी तरह से कंट्रोल में रखने के लिए उज्जई प्राणायाम बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें आपको अपने गले को अंदर दबाते हुए शरीर के अंदर गहरी सांस लेनी होती है और ऐसा करते समय आपके गले से एक आवाज़ बाहर निकलती है। इस तरह से आप सांस अपने अंदर लेकर उतनी देर तक रोकें जितनी देर तक आप रोक सकें। इसके बाद हमें हमारे नाक के राइट वाले छिद्र को बंद करके लेफ़्ट वाले छिद्र से सांस बाहर छोड़नी है। इस प्राणायाम को और अच्छे अच्छी तरह से जानने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रही हूँ, इस पर क्लिक करें। इसके साथ साथ thyroid के लिए कपालभाति प्राणायाम को भी रेगुलरली करें। अगर ऊपर ऊपर बताए घरेलू नुस्खों के साथ साथ आप इन प्राणायाम का भी रेगुलर तौर पर प्रयोग करेंगे तो संभावना है कि एक महीने के अंदर ही आप thyroid की समस्या से पूरी तरह से इजाद पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।